जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं SSC MTS. जी हाँ दोस्तों, SSC MTS 2023 की वैकेंसी के बारे में कि आपको जो है इस वैकेंसी में, जी हाँ दोस्तों, इस वैकेंसी में जो है आपको कितने मार्क्स ला करके आपका फाइनल सिलेक्शन हो सकता है, और खास करके पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट विशेष ध्यान दें। तो हम बात करने वाले हैं इस वैकेंसी के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि आरआरसी ग्रुप डी, जी हाँ दोस्तों, आरआरसी ग्रुप डी का रिजल्ट तो जारी हो चुका है और काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है RRC group D NTPC join कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपके लिए एक बेहतरीन मौका है, यहाँ पर आपके लिए एक बेहतरीन मौका है। जिन स्टूडेंटों का सिलेक्शन जिन स्टूडेंटों का सिलेक्शन किसी कारणवश नहीं हो पाया है तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आपके पास एक सुनहरा मौका है कि आप जो है थोड़ी सी मेहनत करके आप जो है इसमें आप सिलेक्शन आसानी से पा सकते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं इस वैकेंसी के कट ऑफ के बारे में कि आपको जो है कट ऑफ कि कितने मार्क्स आपको लेकर आने हैं जहाँ से आपका सिलेक्शन आसानी से हो जाए, क्योंकि आपको पता है कि इसमें आपका प्री और मेंस का खेल चलने वाला है। क्योंकि यहाँ पे सब सोच सकते हैं आप, जो आपका जीके है, उसके बाद इंग्लिश, जीके और इंग्लिश, यही दो सब्जेक्ट आपका जो है मेंस में भूमिका निभाने वाले हैं। क्योंकि आपको पता है कि SSC का जीके कैसे आता है तो आप सभी जानते हैं। बाकी सारा जो आपका कट ऑफ का उत्तरदायी जिसके ऊपर आपका कट ऑफ निर्भर रहेगा वो आपका इस बार जो है इंग्लिश होने वाला है। जहाँ दोस्तों आपका इस बार जो है इंग्लिश होने वाला है। तो अब हम देर न करते हुए देर न करते हुए आपको बताते हैं कि इस बार जो है कट ऑफ क्या हो सकती है SSC MTS की। तो आप लोग जैसे कि आप देख रहे हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो अगर आपके 120 में से 125 मार्क्स अगर आप लाने में कामयाब हो गए तो आपका फाइनल सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा। उसके बाद अगर ईडब्ल्यूएस की बात की जाए तो 115 से 120 के बीच में, अगर ओबीसी की बात की जाए तो 115 से 120, ये भी मतलब ओबीसी और ईडब्ल्यूएस दोनों लगभग, दोनों के कट ऑफ लगभग आपको यहाँ पे बराबर देखने को मिल सकती है। उसके बाद अगर एससी की बात की जाए एक सौ दस से एक सौ पंद्रह, अगर एसटी की बात की जाए तो 105 से 110 के बीच में, अगर पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट की बात की जाए तो 108 से 115 के बीच में। यानी कि अगर आप लोग के इतने मार्क्स आप लोग लाने में कामयाब होते हैं तो आपका सिलेक्शन निश्चित रूप से जो है आसानी से हो जाएगा। क्योंकि आपको पता है कि जीके और इंग्लिश ये आपका जो है मेंस का सिलेबस है। यहाँ पर आपको जो है मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है कि पचहत्तर, जहाँ दोस्तों पचास क्वेश्चन आपके हैं और ये आपके हैं कितने, तो डेढ़ सौ मार्क्स के। पचास क्वेश्चन आपके जो हैं ये आपके डेढ़ सौ मार्क्स के हैं। तो आपको जो है कैसे भी करके हर हाल में, आपको पता है कि यहाँ से कट ऑफ थोड़ी सी हाई जाने की संभावना इसलिए होती है क्योंकि इसमें SSC, सीजीएल, जो सीजीएल और SSC जो आपका सीएचएसएल है उसके स्टूडेंट भी बैठेंगे, तो हो सकता है कट ऑफ थोड़ी हाई करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपके लिए खुशी की बात यह है कि इसका भी एग्जाम जो है साथ ही साथ चलने वाला है। तो यहाँ से जो है आप लोगों को, अगर आप लोग के इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप लोग आप लोग इतने मार्क्स लाने में कामयाब हो जाएंगे तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन इस बार जो है SSC MTS में आसानी से हो जाएगा। तो ऐसी अमेजिंग भरी जानकारी को पाने के लिए चैनल को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।